Welcome back editors, आ चुका हूँ एक और नया शानदार statusediting tutorial लेकर। दोस्तों आज के वीडियो में हम ये तूने kya kiya गाने के डायलॉग प्लस बीट सिंग पर सेक इफेक्ट लगाकर lyrical plus beat sync status video create करने वाले हैं। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही कमाल का और इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसे आप अंत तक जरूर देखें और ऐसे बेहतरीन statusediting tutorial देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पर इनेबल कर दीजिए। तो दोस्तों अगर आपको प्रीव्यू वीडियो पसंद आया होगा तो के लिए एक लाइक कर दीजिए। अगर आपको प्रीव्यू वाला स्टेटस डाउनलोड करना है तो इसको मैं टेलीग्राम पर अपलोड कर दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। स्टेटस बनने के लिए सबसे पहले आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने जो वेबसाइट की लिंक दी है उस लिंक पे क्लिक करके आपको वेबसाइट से बीट मार्क प्रोजेक्ट और सेक इफेक्ट प्रीसेट को alight motion एप्लीकेशन में इंपोर्ट करके रखना है और ऑल मटेरियल से सभी मटेरियल्स को डाउनलोड करना होगा। इसके बाद दोस्तों आपको alight motion एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्रोजेक्ट्स में जाकर बीट मार्क प्रोजेक्ट को जो हमने इंपोर्ट किया था उसको ओपन कर लीजिए। बीट मार्क प्रोजेक्ट में हमारा ए तूने kya kiya वाला स्टेटस सॉन्ग है और जहां पर भी बीट चेंज होते हैं वहां पर हमने ऑलरेडी बीट मार्क ऐड कर दिए हैं। दोस्तों शुरू जीरो पॉइंट जीरो सेकंड से लेकर पहला वाला बीट मार्क हमारा अठारह पॉइंट बारह सेकंड से सेकंड पर है, तो उसमें हम लिरिक्स ऐड करने वाले हैं। मैंने ऑलरेडी आपको लिरिक्स वीडियो प्रोवाइड किया है ऑल मटेरियल्स में, उससे उसको आपको डाउनलोड कर लीजिए, आपको लिरिक्स खुद से क्रिएट करने की भी ज़रूरत नहीं है। उसके बाद दोस्तों अठारह पॉइंट बारह सेकंड से लेकर एंड तक अट्ठावन fifty eight point zero one second तक जो सोलह बीट्स है उन सोलह बीट्स में हम फोटोज ऐड करके उन पर इफेक्ट्स लगा देने वाले हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लिरिकल वीडियो ऐड करते हैं। लिरिकल वीडियो ऐड करने के लिए आपको जीरो सेकंड पर आना है, प्लस वाला आइकन पे क्लिक करना है, मीडिया में जाना है और मैंने जो आपको लिरिकल वीडियो प्रोवाइड किया है ये वाला, इसको आपको ऐड कर लेना है। दोस्तों ऑल मटेरियल से सबसे पहले आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद उस फोल्डर में जाकर प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके इसको ऐड कर लीजिए। ऐड करने के बाद दोस्तों आपको इस लिरिकल वीडियो को वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है और जो ऑडियो है उसको म्यूट कर लीजिए। ऑडियो को म्यूट करने के बाद पहले वाले बीट मार्क पर जाइए और उसका थोड़ा सा नॉर्मल सा एक्स्ट्रा पार्ट है उसको कट कर दीजिए। ये करने के बाद दो, दोस्तों मैं थोड़ा सा प्ले करके दिखाता हूँ किस तरह से आपको देखने को मिल जाता है। इन शॉर्ट दोस्तों जो डायलॉग है थोड़ा सा वो आपको इस लिरिक्स में देखने को मिल जाते हैं। रेन ड्रॉप इफेक्ट वगैरह कुछ नॉट वीडियो से आप इसको क्रिएट कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों हमारा लिरिकल वीडियो का तो काम हो चुका है, अब हमें फोटोज ऐड करनी है। फोटोज ऐड करने के लिए आपको पहले वाले बीट मार्क पर आना है, अठारह पॉइंट बारह सेकंड वाले प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, मीडिया में जाना है और जिन भी इमेज पर आपके वाला स्टेटस वीडियो क्रिएट करना होगा उन इमेजेस को वन बाय वन ऐड कर दीजिए। दोस्तों आज के वीडियो में हम रश्मिका मंदाना की इमेजेस यूज करने वाले हैं। अगर आपको ये इमेजेस चाहिए एच डी क्वालिटी में तो इनको मैं ऑल मटेरियल्स में दे दूंगा। जिप फाइल के द्वारा सिर्फ आपको जिप फाइल को डाउनलोड करके एक्सट्रैक्ट कर लेना है। सभी इमेजेस आपके क्लिक में अपने मोबाइल में सेव हो जाएंगे। और दोस्तों अगर आपको अपने मोबाइल से four K full H D images create करने हैं तो उसके ऊपर भी मैंने पहले से वीडियो बन रखा है, उस वीडियो की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों आपको सिंपली से फोटो को सिलेक्ट कर लेना है। फोटो को सिलेक्ट करने के बाद प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके फोटो को ऐड कर लीजिए। राइट साइड वाले तीन डॉट पे क्लिक करके इसे फिल कॉम्पोजिशन एरिया करके फुल स्क्रीन कर दीजिए। नेक्स्ट वाले बीट मार्क पर जाइए। अगर ये नेक्स्ट वाले बीट मार्क पर आप डबल टैप करके इस वाले बटन की मदद से जा सकते हैं। अगर नेक्स्ट वाले बीट मार्क तक हमारा फोटो नहीं है तो इसको इस वाले बटन की मदद से एक्सटेंड कर दीजिए, ड्यूरेशन को बढ़ा दीजिए। अगर नेक्स्ट वाले बीट मार्क से ज़्यादा है फोटो का ड्यूरेशन तो उसको कट कर दीजिए। दोस्तों हमें सोलह इमेजेस ऐड करनी है। मैं सोलह के सोलह इमेजेस ऐड करके आपको आगे का प्रोसेस समझा देता हूँ, तब तक के लिए वीडियो स्किप कर देता हूँ।
A few moments later.
तो दोस्तों सभी इमेजेस को ऐड करने के बाद अब हमें इन इमेजेस पर इफेक्ट्स लगा देने हैं। इमेजेस पर इफेक्ट्स लगाने के लिए मैंने जो आपको सेकी पिक प्रीसेट प्रोवाइड की है उसको ओपन कर लीजिए। सेकी पिक प्रीसेट में सिर्फ आपको एक ही फोटो मिल जाएगा। उस फोटो में जो इफेक्ट्स हमने ऐड करके दिए हैं उस फोटो पे आपको क्लिक करके इफेक्ट्स में जाकर थ्री डॉट पे क्लिक करके इन इफेक्ट्स को कॉपी करना होगा। इन इफेक्ट्स को कॉपी करने के बाद बीट मार्क प्रोजेक्ट को ओपन कर लीजिए और जहाँ से भी हमारे फोटो स्टार्ट होते हैं, जो हमारे सोलह के सोलह फोटोज है, उन सोलह के सोलह फोटोज पर आपको सभी फोटोज पर यही वाला एक ही इफेक्ट है हमारा, उसको ऐड कर लेना है। इन सोलह फोटोज पर ये वाला इफेक्ट पेस्ट कर देने के बाद दोस्तों हमें एक फायर पार्टिकल इफेक्ट ऐड कर लेना है। फायर पार्टिकल इफेक्ट ऐड करने के लिए आपको पहले वाले बीट मार्क पर आना है, अठारह पॉइंट बारह सेकंड वाले प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, मीडिया में जाना है। और दोस्तों अगर आपके पास ये वाला फायर पार्टिकल इफेक्ट नहीं है तो इसको मैंने ऑल मटेरियल्स में प्रोवाइड किया है, इसको वहाँ से आप डाउनलोड करके इसका इस्तेमाल कर सकते हो। दोस्तों सिंपली से आपको इस फायर पार्टिकल इफेक्ट को सिलेक्ट करके प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद थोड़ा सा आगे जाकर मूव एंड ट्रांसफॉर्म में जाकर दो नंबर वाले रोटेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसको माइनस नाइन्टी डिग्री में रोटेट करके राइट साइड वाले तीन डॉट पे क्लिक करके इसे फिल कॉम्पोजिशन एरिया करके फुल स्क्रीन कर दीजिए और ब्लेंडिंग एंड ऑपेसिटी में जाकर लाइटन में स्क्रीन पे डबल कर दीजिए। ये करने के बाद जहाँ पर ये एंड होगा दोस्तों आप देख सकते हैं तो थोड़ा सा दोस्तों ये कम है, हमारे लास्ट तक नहीं है, तो आपको इसको डुप्लीकेट कर लेना है। डुप्लीकेट करने के बाद इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर दीजिए, उसके पार्ट को थोड़ा सा यहाँ से आप डबल सेलेक्ट कर सकते हैं।
ये करने के बाद दोस्तों हमारा पूरा स्टेटस बनकर रेडी हो जाएगा। सिर्फ आपको अपना यूट्यूब, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम जो लोगो ऐड करना है उसको ऐड करके एंड तक एक्सटेंड कर दीजिए। दोस्तों हमारा पूरा स्टेटस बनकर रेडी हो चुका है। इसके बाद अब हमें वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है। वीडियो को एक्सपोर्ट करने के लिए आपको राइट साइड में सेटिंग के बगल में शेयर वाला आइकॉन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करके वीडियो में जाकर वीडियो का export resolution one zero eight zero pixel select कर दीजिए। अगर आपके मोबाइल में सपोर्ट नहीं करेगा दोस्तों आप सेवन ट्वेंटी पिक्सल में भी वीडियो को एक्सपोर्ट कर सकते हो। दोनों में भी नहीं होगा दोस्तों आप लेटेस्ट वाला फोर पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो वाला वर्जन हमारे वेबसाइट से डाउनलोड कर लीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताएं। अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो के लिए एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पर इनेबल कर दीजिए। दोस्तों मिलता हूँ एक और ऐसे बेहतरीन statusediting tutorial में, तब तक के लिए एडिटिंग करते रहो, अपने भाई को मत भूल जाना। जय हिंद।